यास्मीन जी है, MP से हमारे साथ, स्वागत है आपका हालो हान जी कर लीजे बात जी आदाब, यास्मीन मैं हजीर हूं, बताए क्या सवाल असलाम अलेकूं पालेसलाओ हालो जी जी फरमाइए मैं सुन रहा हूं मेरे दो सवाल है, एक तो मेरी नना दे उनके बच्चे नहीं होते, जो है उनके कमी है, MSP कमी है उनके, MSP कमी है उनके, 8 साल की बेटी है, ठीक है, एक बेटी है मतलब उनके? ठीक है, दूसरा सवाल है, एक बेटी है, अब एक बातो ऑपरेशन करा लिया, लेकिन वो दुबारा फिर बन रही है, बच्चे के उमर कितनी है? 17, 17, 17 साल की है, ठीक है माम, ठीक है अधिकि आपकी ननन्द के लिए, बेटी है, बेटी है आपने पहले भी सवाल किया था, मैंने जवाब दिया था, ऐसा मुझे याद हो रहा है, कि एक आता है गौन्द चिलगोजा, असली खरी दें, गौन्द चिलगोजा और एक चुटकी गौन्द चिलगोजा, अधर गिलास या एक गिलास दूद में डाल दें और एक चमच इसब गोल की भूसी जिसे भूसी इसब गोल इसब गोल की भूसी कहते है मेडिकरस तो पर मिल जाती है इसमें मिला दें और इसमें शक्कर वगयरा भी मिला कर इसे जायकेदार अपना मीठा करके जायका अपनी पसंद का रात को सोते वक्त एक बार कालिया करें तो उनकी इस परिशानी में फाइदा होना मुम्किन है और बच्ची जिसको गाट हो जाती है उसको ये देखें किया खून की कमी है उनके अंदर खून की कमी से भी बार बार गले में गाटे होती हैं और एक के बाद दीगर निकलती रहती है तो खून की कमी हो तो खून को पूरा कराएं और एक नुस्वा उनके लिए के एक चुटकी में जितना खाने का सोड़ा आ जाए आपके किचन में जो खाने का सोड़ा है एक गिलास पानी में मिला है और एक चुटकी में जितना नमक जैतून आ जा है नमक जैतून असली लेना ये नकली भी आता है ये भी मिला दे और ये एक गिलास पानी रोजाना बच्ची को पिला दिया करें बस एक बार काफी है जब मीज़ है उनको फाइदा मुम्किन है बताइए किस तरह की है कितनी उमर है ग्यारा साल ग्यारा साल और एक में वो नीननी अक्टी रात को ढाई जाए टीन सी तरच जाते हैं ठीक है ठीक है ठीक है असमान जी देखिए वो ग्यारा साल की बच्छी को आदी चुटकी ये चुटकी है इसमें से भी आदी चुटकी गौल्ट चिलगोजा खिला दें और उपर से पानी या दूद पिला दें रोज़ाना बस एक बार रात को सोते वक्त पिलाएं तो बहुत अच्छा उसकी ये ऐलाजी अच्छी होना मुम्किन है अच्छा देखिए नीन के लिए भी काफी नस्खे हैं और दिन और रात में अगर हमारी नीन तकरीबन च्छे-साथ गंटा मिलाकर हो जाती तो फिर तो नीन की जरूरत देंगे क्योंकि कुछ लोग रात में पूरा नहीं सोते और दिन में दो-तीन गंटे सो जाते तो अगर च्छे-साथ गंटे आप सो पाती है चौबिस गंटे में तो फिर आपकी नीन पूरी है और उसके बावजूद अगर ये प्राबलम है तो जो लोग शूगर के मरीज नहीं है वो कुछ मीठा खाके सोया करें तो बहुत अच्छी नीन लाती है और मीठे में भी वैसे तो अं गूर नहीं तो कुछ मिठाई मिठाई नहीं तो कुछ शकरी हो गुड़ हो कुछ भी थोड़ा जयादा खाके सोया करिए आपको अच्छी नीन आना मूमकिन है गाजबाद से हैं सत्याजी स्वागत है आपका अंजि मां नमस्कार मां विव्जी नमस्ते जयाहिन सत्याजी आपका स्वागी जी मैंने आपकी दवाई खाई आ है साल बार तक तो मेरको उसे बहुत पाइदा हुआ है और मैं काफी अधक्तिक हो गया है अब मैं अपनी कजन के लिए आपसे दवाई पुषना चाहती हूँ आपने कौन से दवाई खाई थी सत्या जी मैंने काला गूंद पुर रिंगा खाया है बहुत अब आपको बहुत अबदे परसंट थी को गई हुम रह गया है अब जवाई खा रहे हुँ तो ड़ाई खाहरी हूं जी मेरी कजन है उसकी अमर ऐठावंवन साल है उसका बी पी हाई रहता है उसको शोगर है ता आही है रहे है जुट इस हता दियों है आही। पहले अपलप डाह कर मेजा है। ऑुट जातए, उलतर ल्यम्यों क То ह裡面 हम elles सब रहे हैं। जातेमिना कि पे प्रह शीकायत होता है। अज़न ध्यत्रेयों की चाभी जाती है। र अजयता हो तकानले लीग वोर। तो आप मुझे उनके लिए ये द्वाई बताईए और दूसरा मेरा कोस्टन है मेरी बेटी का बेटा है छे साल का होने वाला है लेकिन ना तो वो कुछ धंग से खाता है बतल बहुत ही कमवोर है और उसके थोड़ी लीवर में थोड़ी बहुत सूजन लिया है आप उसके लिए द्वाई बताएं और तीसरा प्रेशना आए जो आप एक बताते हैं न कि जो डेली द्वाई खाता हो जिससे साइब इशक्त ना हुआ शरीर के किस יसे में मुक्षान ना हुआ उसके लिए भी आप नुसका बताते हैं तपली दा वो नुस्ख़ें भी बताएं ठीक है देखिए वाकई मैं एक नुस्ख़ा ऐसा बताता हूं और पहली बार किसी का फोन आया कि उस नुस्ख़ें को रिपीट करिए बहुत समझदार महिला है आप और ये दवाईयां हमारी जीवन के साथ जुड़ गई है और कुछ ऐसे भी लोग हैं जो दवाईयों के बगएर जिन्दगी की गाड़ी आगे नहीं चला सकते और कभी भी कोई भी दवा ऐसी खानी ही पड़ती है जो ऐलोपेटिक होती है जिसके ज्यादा इस्तमाल से नुखसानाद भी होते हैं तो एक नुखसका मैं हमेशा कहता हूँ के जो भी लोग दवाईयां खाने पर मजबूर है जीने के लिए तो वो अलसी को हलका सा भून कर पाउडर बना ले जितनी चाहे अलसी ले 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 गराम दो सो गराम तीन सो गराम उसको हलका सा भून कर पाउडर बना ले ज़्यादा ने भूना और एक चुटकी नमक जैतून पानी में मिलाएं और इस पानी से आदा चमच या एक चमच अलसी खा लिया करें एक बार भी खा लेंगे तो स्वस्त रहेंगे और किसी दवा को नुकसार नहीं पहुचाने देती यह नुसका और फाइदे कितने करती है एक तो लीवर को सही रखती है लीवर का बच्चे को प्राबलम है न तो बच्चे को बच्चे की खुराग देंगे एक ही खुराग देंगे खाली बच्चे को एक ही खुराग देंगे छे साल का है तो उसको देने का तरीका ये है कि एक चुटकी नमक जैतून एक लीटर पानी में डालने है और बच्चे को दिन भर पिलाते रहें दो दो चार चार समच जितना भी वो पिए और आधी बोतल या एक बोतल पानी ये दिन भर में खतम करने तो बच्चे की तंदरुस्ती लीवर ठीक होने के बाद ही बनेगी और भूग भी जब लगेगी जब लीवर अच्छे से काम करता है और इस नमक जैतूर में ये सलायत है कि लीवर को मजबूर कर देता है कि ठीक से काम कर पिर ये वरम दूर करता है लीवर पे हो, पिडणी पे हो, पेट में हो, मैदे पे हो, आतों में हो, बावसीर हो यह उन सब में फायदा करता है तो बच्चे को सिर्फ एक उट की पूरे दिन में देना है ये तो बच्चे का इलाज हो गया और क्या सवाल है? तावन साल के एक पेशेंट है, बी-पी, शुगर, थारेड, यूरिक एसिद, घबराहट, पेट खराब, और उल्टी टांग में दर्द रहता है तो अपको अनभव होई गया कि दर्द के लिए ह कि अईर्वेद यूनानी में गौन सिया से अच्छी कोई दवा नहीं है मेरे भी अनभव में यहीं है और आपको भी अनभव हो गया, तो आदा गिरम गौन सिया दिन में एक बार यदो बार उन्ने देना शुरू करें तो ये तो दर्द का के लिए है फिर वही सब बाते जो मैं दुबारा कहता हूं कि जाड़ू पहुचा ना करने दें वैस्टन ट्वालेट का यूज करें और महनत ना करें वजन ना उठाएं तो उनका ये मामला अच्छा हो सकता है अब ये जो बीपी थारेट भी है ने जी थ चुटकी खाने का सोडा एक चुटकी बस एक चुटकी नमक जैतुन पानी में मिलाएं और इस पानी से एक चमच धनिये का पॉडर खाएं धनिये का पॉडर एक चमच खाके ये पानी रोज पी लिया करें दिन में दो बार इनकी थाइराइड, बीपी, बावासीर, यूरिक एसिड यूरिक एसिड भी अगर ज्यादा हो तो इसमें अलसी भी मिला सकते हैं धनिये में बराबर की अलसी भी मिला सकते हैं अगर यूरिक एसिड जादा है तो उसको भी ठीक होना चाहिए देखिए मामूली साथ उसका है लेकिन ये थाइराइड से लेकर ब्लड पेशर, मोटापा और कॉलिस्टॉल और कमजोरी और वजन को कम करने की ताकत रखता है लखनाओ से है तैसीन जी स्वागत है आपका वालिकॉम असलाम मम अपको भी माम बहुत बहुत कैसी है मम? मैं ठीक हो, आप कैसी है? अल्हूम बल्लाला का शो चाहरा है आज अब बहुत अख़्ी लेगी मैम असलाम अले कम साब वाले सलाम आप भी बहुत अच्छे लाइक रहे हैं जी आप तो हमेजे यह से लगते हैं शुक्रियाज, सलाव बत रहे हैं जी जी अच्छका में यह जानना था कि जैसे यूरीन इंपेक्शन में नमक जैटून और अलसी और क्या वो तो धन्या खाने थे फेर नहीं पहना था चाहते हैं प्रमीन भी आलयता है सज्सक्राव॥ यह को knife कि देख कि वो टीन अच्छनी हूं अजिक है फ्रॉख कुछ तो चाहत रही होगी इन बारिश की बूंदों की वरना कौन गिरता है जमी पर आत्मान पर पहुँचने के बाद या आपके लिए जा बहुत शुक्रिया और आपका सवाल देखे इंफेक्शन में ज्यादा तर तर जरुवत नहीं परती पशाप के इंफेक्शन में ज्यादा तर तर जरुवत नहीं परती नमक जैतून और अलसी काफी होती है लकिन अगर पढ़ जाए तो आप ऐलोपेट भी साथ में ले सकते हैं क्योंकि जहां बड़े बड़े अलोपेटिक एंटीबाइटिक्स काम नहीं करते और मुद्दते हो जाती हैं उसको इस्तमाल करते हैं वहां इसकी एक खुराखी बहुत फाइदा पहुंचाती है तो जरूरत पड़े तो मैंने हमेशा कहा है कि ले लिया करें अलोपेट नहीं तो ये आपके पिशाप के इंफ ही ओना चाहिए